किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम सोयाबीन की सबसे ज़्यादा डिमांड वाली वैरायटी NRC 142 के बारे में बात करेंगे। वैसे तो सभी किसान भाई अपने खेतों में नई नई सोयाबीन वैरायटियों को लगाना चाहते हैं, क्योंकि नई वैरायटियों में कीट और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी ज़्यादा होती है तथा नई वैरायटियों का उत्पादन भी अधिक निकलता है। और अगर आप नई वैरायटियों का बीज उत्पादन करते हैं तो आपको उस बीज का रेट भी बहुत अच्छा मिल जाएगा। लेकिन इस साल खरीफ सीजन के लिए NRC 142 वैरायटी की डिमांड हद से ज़्यादा देखी जा रही है। तो इस वीडियो में हम आगे डिटेल से चर्चा करेंगे कि NRC 142 सोयाबीन की इतनी ज़्यादा डिमांड क्यों हो रही है, मतलब कि इस वैरायटी में कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, इस वैरायटी का कितना उत्पादन निकलता है और अगर आप इस वैरायटी का बीज खरीदना चाहते हैं तो आपको इसका बीज कहां पर मिल सकता है। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, वैसे तो खरीफ सीजन आने में अभी काफ़ी ज़्यादा समय बचा हुआ है, लेकिन अभी से ही बहुत से किसान भाइयों ने NRC 142 सोयाबीन का बीज खरीदना शुरू कर दिया है, क्योंकि बहुत से किसान भाई अभी से ही इस वैरायटी का बीज खरीदकर उस बीज को गर्मियों में मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो अगर आपके पास भी पानी की पर्याप्त व्यवस्था है और अगर आपको नई वैरायटियों का बीज मिल रहा है तो आप नई वैरायटियों का बीज मल्टीप्लाई ज़रूर करें। अब अगर NRC 142 के बारे में बात करें तो इस वैरायटी को इंदौर सोया 142 के नाम से भी जाना जाता है और इस वैरायटी को 2021 में लॉन्च किया गया था। किसान भाइयों, अगर इस वैरायटी की पहचान के बारे में बात करें तो इस वैरायटी का दाना बड़े आकार का और दाने का रंग पीला होता है तथा दाने पर हल्के काले रंग की नाभि होती है। आपको वीडियो में जो सोयाबीन के दाने दिखाई दे रहे हैं ये NRC 142 सोयाबीन के दाने हैं और इस वैरायटी में बैंगनी रंग के फूल आते हैं तथा इस वैरायटी में रुएदार तथा गुच्छों में फली आती है। इसके अलावा इस वैरायटी की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इस वैरायटी में शुरुआती अवस्था में पत्ते गोलाकार होते हैं तथा मैच्योर स्टेज में पत्ते नैरोलिप्स हो जाते हैं। इसलिए अगर आप इस वैरायटी के पौधे को देखोगे तो निचले वाले पत्ते आपको गोलाकार दिखाई देंगे तथा ऊपरी पत्ते आपको नैरोलिप्स मतलब कि नुकीले दिखाई देंगे। इसके अलावा ये वैरायटी सेमी डिटर्मिनेंट वैरायटी है, मतलब कि ये वैरायटी फलों के साथ में भी बढ़ती है। अगर आप इस वैरायटी को देखोगे तो इसमें नीचे की तरफ फलियां बन जाएगी, फलियों में दाना बढ़ने लगेगा और ऊपर की तरफ फ्लावरिंग चालू रहेगी, जिसकी वजह से इस वैरायटी में नीचे से लेकर ऊपरी सिरे तक फलियां आती हैं।
इसके अलावा इस वैरायटी की कीट और रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जिसकी वजह से यह वैरायटी किसानों की पसंदीदा वैरायटी बनी हुई है। इसके अलावा ये वैरायटी खाने के लिए बेस्ट वैरायटी है, क्योंकि ये वैरायटी सोया गंध से मुक्त वैरायटी है। किसान भाइयों, NRC 142 भारत की पहली ऐसी वैरायटी है जो कुनिज ट्रिप्सन इनिबिटर और लाइपोक्सीजिनेस टू अम्ल से मुक्त है। इसके अलावा अगर इस वैरायटी के पकने के समय के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, ये वैरायटी मध्यम अवधि में पकने वाली वैरायटी है और ये पिचानवे से सौ दिनों में पूर्ण रूप से पककर तैयार हो जाती है। और अगर बात करें उत्पादन की तो पिछले साल जिन किसान भाइयों ने इस वैरायटी को लगाया था, उन किसानों को इस वैरायटी का बहुत ही अच्छा उत्पादन मिला था। और मेरे संपर्क में जो भी किसान भाई थे उन सभी से इस वैरायटी के उत्पादन के बारे में बात की तो एवरेज इस वैरायटी का उत्पादन 10 से 12 क्विंटल प्रति एकड़ तक निकला था। तो किसान भाइयों, कहने का मतलब ये है कि अगर आप जे एस पिचानवे साठ, जे एस बीस चौंतीस या फिर किसी अन्य वैरायटी को लगाते हैं जिन वैरायटियों में रोग काफ़ी ज़्यादा आते हैं और जिन वैरायटियों का उत्पादन कम निकलता है, तो उन वैरायटियों की जगह पर आप NRC 142 soyabean को ज़रूर लगाइए। अब मेन बात आती है कि इस वैरायटी का बीज कहाँ पर मिलेगा, तो पिछले साल बहुत ही कम किसानों के पास इस वैरायटी का बीज था, इसलिए इस वैरायटी का बीज मिलना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है। लेकिन अगर आप अपने क्षेत्र के कृषि अधिकारियों से संपर्क करते हैं तो आपको इस वैरायटी का बीज ज़रूर मिल सकता है। किसान भाइयों, मुझे भी इस साल सिर्फ 20 किलो ही NRC 142 वैरायटी का बीज मिला था, जिस बीज को मैं अब गर्मियों में मल्टीप्लाई करने वाला हूँ। तो आपको यह सोयाबीन वैरायटी कैसी लगी, इस वैरायटी के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।